शिक्षक बंधुओं नमस्कार, मैं हूं नारायण पटेल आपके अपने चैनल पे। आज हम सभी अध्यापकों की एक समस्या को सॉल्व करने वाले हैं। वो समस्या है आरंभिक प्रपत्र कैसे बनेंगे और ये जो हमारा आधारभूत असेसमेंट होगा इसमें कौन-कौन से लर्निंग आउटकम्स रखेंगे और कैसे हम उनकी कोडिंग करेंगे और बिना लर्निंग outcom देखे कैसे बता पाएंगे किस क्लास की लर्निंग outcom है और वो लर्निंग outcom किस क्रमांक पे दी गई है, उसका भी समावेश हम पेपर के कोडिंग में करेंगे। ये करना बहुत ही अनिवार्य है। और पेपर बनाते समय हमें किन किन निर्देशों यानी इंस्ट्रक्शंस का पालन करना है और कौन कौन से इंस्ट्रक्शंस हम बच्चों को देने हैं, इसका कितने का पूर्णांक होगा और प्रत्येक प्रश्न कितने अंक का होगा और कितने प्रश्न प्राइमरी में होंगे और कितने प्रश्न जूनियर में होंगे। तो आइए बिना देर किए हुए शुरू करता हूं आज का ये वीडियो जो आपको बहुत ही पसंद आएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि कक्षा तीन में हम विषय लेते हैं गणित। आरंभिक परीक्षा के लिए जो हम पेपर बनाएंगे उसके लिए समय रखा जाएगा दो घंटे, पूर्णांक होगा आपका पैंतालीस, क्योंकि इसमें पंद्रह प्रश्न होंगे और प्रत्येक प्रश्न तीन अंक का होगा। उसके पहले जो भी हम कॉपी बनाएंगे उसके ऊपर जो पेपर होगा उस पर हमें विद्यार्थी का नाम, विद्यालय का नाम, रोल नंबर अथवा एस आर जो भी आप लिखना चाहें लिख सकते हैं, उसका बच्चे का लिंग लिख सकते हैं और विकासखंड और जनपद का नाम लिख लेंगे। इसके बाद आता है कि हम अब उस पेपर में कौन-कौन से जो है निर्देश दें बच्चों को, जिससे पेपर में बिना बताए, क्योंकि पेपर जब हम आरंभिक प्रपत्र देंगे बच्चों को तो बिना बताए उनसे हमें प्रश्न जो है करवाने हैं, क्योंकि प्रश्न बच्चे नहीं पढ़ पाते हैं तो ये भी एक उसका आकलन का ही हिस्सा है, क्योंकि बच्चे जब तक पढ़ नहीं पाएंगे, समझ नहीं पाएंगे, आगे पेपर नहीं कर पाएंगे। तो आइए देखते हैं और कौन कौन से हमें इंस्ट्रक्शंस रखने हैं। तो यहाँ पर पेपर के पांच जो है इंस्ट्रक्शंस रखने हैं। क्या रखना है? पहला तो यही है कि प्रश्न पुस्तिका में पंद्रह प्रश्न है, प्रत्येक प्रश्न तीन अंक का है, सभी प्रश्नों के उत्तर देने का प्रयास कीजिए, बच्चे के लिए लिखेंगे। दूसरा इंस्ट्रक्शन लिखेंगे, इस प्रश्न पत्र में दस बहुविकल्पी और पांच लघुत्तरीय प्रश्न हैं। बहुविकल्पी आप लोग समझते हैं कि एक जो है प्रश्न होगा उसके चार उत्तर होंगे, उसमें जो है सही उत्तर को आपको लिखना है और पांच जो लघु उत्तरीय प्रश्न है उनमें बच्चों को प्रश्नों का उत्तर लिखना है।
फिर तीसरा पॉइंट लिखेंगे, प्रश्न एक से दस तक बहुविकल्पी तथा ग्यारह से पंद्रह तक लघुत्तरीय प्रश्न हैं। उसके बाद हमारा चौथा पॉइंट होगा, बहुविकल्पीय प्रश्न के नीचे दिए गए चार विकल्पों में से सही उत्तर वाले विकल्प पर काले रंग से सही का निशान लगाएं। और पांचवा होगा, लघु उत्तरीय प्रश्नों के उत्तर अधिकतम बीस शब्दों में लिखने हैं। ये इंस्ट्रक्शंस आप प्राइमरी के समस्त पेपरों में यही एज it is लिखेंगे। ये नहीं कि गणित का पेपर, कोई भी पेपर हो आप उसमें इन्हीं प्रश्नों का चयन करेंगे, क्योंकि प्राइमरी में जो भी पेपर बनेगा उसमें दस बहुविकल्पी और पाँच जो है वो विस्तृत उत्तरीय प्रश्न होंगे, यानी लघुत्तरीय वो भी हैं लेकिन फिर भी वो छोटे प्रश्न हैं। तो हमें इस तरीके से इंस्ट्रक्शन के साथ पेपर को बनाना है। अब बात करेंगे पेपर बनाना कैसे है। तो सबसे पहले हम देखते हैं हमारा पहला प्रश्न है क्या। दी गई संख्याओं में से उनतीस को पहचानो, पच्चीस, उनतालीस, उनतीस और उनचास। और उसके बाद देखिए कोड लिखा है एम वन जीरो वन। ये कोड कहाँ से आया, कैसे बनेगा, यही सबसे महत्वपूर्ण है। कोई भी आके इस कोड को आपसे पूछ सकता है, तो इस कोडिंग को मैं सबसे पहले आपको बताना चाह रहा हूँ। तो सबसे पहले देखिए कोड में जो एम है ये आपका मैथ का कोड है, यानी ये मैथ सब्जेक्ट है। जो दूसरा नंबर लिखा है एक, ये क्लास वन यानी मैथ क्लास वन का क्वेश्चन है। और जीरो वन यानी ये कक्षा एक का जो एक लर्निंग outcom है, सेलेक्टिव लर्निंग outcom, उसका ये है। तो पहला लर्निंग outcom है क्या कक्षा एक का, आइए देखते हैं। उसके आधार पर ही हम क्वेश्चन को बनाते हैं और उसके बाद ही लिखते हैं। अगर आप समझ गए होंगे, सबसे पहला जो अक्षर है वो सब्जेक्ट को इंडिकेट करेगा, दूसरा क्लास को इंडिकेट करेगा, और जो दो अंक के हैं वो हमारे लर्निंग outcom को बताएंगे। यानी मैथ का पेपर है, कक्षा एक का क्वेश्चन है, और गणित में पहला लर्निंग outcom हमारा क्या है। देखिए विषय गणित कक्षा एक, प्रमुख अधिगम परिणाम, सेलेक्टिव लर्निंग outcome. पहला है बच्चे एक से निन्यानवे तक की संख्याओं को पहचानते, बोलते और लिखते हैं। तो इसके आधार पर देखिए मैंने पहला प्रश्न पूछा, दी गई संख्याओं में से उनतीस को पहचानो। चूंकि बच्चा क्लास थर्ड में गया, वो पढ़ना जानता है, तो उन तीस को पहचानेगा। तो वो मैथ का हमारा क्वेश्चन है पहला, यानी मैथ वो क्लास वन का बच्चा है और पहला लर्निंग outcom हमारा है बच्चे एक से निन्यानवे तक की संख्याओं को पहचानते। तो हमने यहीं पर उनतीस को पहचानने की कोशिश करी, तो इसलिए यहाँ पर ये हमारा इसका कोड हो जाता है एम वन जीरो वन। जो आखिर के दो अंक रहेंगे जीरो वन, ये उसके लर्निंग outcom को बताते हैं, क्योंकि लर्निंग outcom एक से लेकर के आगे दो अंक तक हो सकते हैं। चलिए बढ़ता हूं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न आप बहुत आप आसानी से बना सकते हैं।
संख्याएं इकसठ, बासठ, तिरसठ, चौंसठ, पैंसठ, डैश सड़सठ, अड़सठ, उनहत्तर, सत्तर में छोटी संख्या को लिखो। तो देखिए पचपन, छाछठ, छियासी और छिहत्तर है। उसका इसका कोड है एम वन जीरो टू। तो एम वन जीरो टू का मतलब हो गया मैथ का पेपर है और कक्षा एक का है और दूसरा लर्निंग outcom है। आइए देख लेते हैं कौन सा दूसरा लर्निंग outcom. तो कक्षा एक का देखिए सेलेक्टिव लर्निंग outcome हमारे पास आ गया। तो देखिए दूसरा लर्निंग outcom है बच्चे छूटी हुई संख्याओं को भर लेते हैं। तो देखिए मैंने छूटी संख्या पर क्वेश्चन बनाया है और इसका मतलब कक्षा एक का दूसरा लर्निंग outcom है, उसके अंदर कोडिंग से पता चल रहा है। ठीक इसी प्रकार से सारे क्वेश्चंस आपको बनाते हैं। अब मैं फटाफट क्वेश्चनों को पढ़ देता हूँ। क्वेश्चन नंबर अगर आप तीन की बात करें तो शून्य यानी जीरो का प्रतीक क्या है, तो इसका कोड यहाँ पर अभी हमने नहीं लिखा है, तो इसका हमारा कोड तीसरा है यानी एम वन जीरो थ्री। क्यों है आप देख सकते हैं, आपके सामने हमारा लर्निंग outcom की लिस्ट हमने निकाल लिया है। तीसरे में देखिए लिखा बच्चे शून्य की अवधारणा को समझते व बता सकते हैं। तो पहले तो शून्य होता क्या है, उसको पहचान क्या है, तो उसकी पहचान के लिए मैंने पूछ ही लिया है कि जीरो का प्रतीक क्या है या जीरो कैसे लिखा जाता है। देखिए तो इसका मतलब तीसरा है, तो इसका सीधे सीधे कोड हो गया एम वन जीरो थ्री। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तो है चार, क्वेश्चन नंबर चार, नाइन माइनस जीरो बराबर छः दस आठ नौ। तो चूंकि ये भी हमारा कक्षा एक में ही जीरो की अवधारणा से है और उनमें बच्चों को घटाने की भी अवधारणा आती है, तो सबसे पहले हमने नौ में से जीरो को घटाया है और इसका मतलब नौ में से एक भी नहीं जाता है तो बचता है नौ। इससे जीरो की अवधारणा क्लियर होती है, तो इसका कोड हो गया एम वन जीरो थ्री। मुझे नहीं लगता कि अब आपको कोई कोडिंग में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होगी और इससे आप पेपर बनाने में आपको ये बहुत हेल्प करेगा। अब आपके सामने हमारा अगला प्रश्न है पांचवा, चालीस से बड़ी परंतु बयालीस से छोटी हूँ, बताओ मैं कौन सी संख्या हूँ। तो ये संख्या बताने के लिए संख्या की समझ यानी हमें पहला वाला ही है कक्षा एक का और पहला लर्निंग outcom ही है कि संख्याओं की पहचान। तो संख्याओं की पहचान और समझ अगर है बच्चों को तो उसे बताओ पता होना चाहिए चालीस से बड़ा इकतालीस होता है और बयालीस जो है और बयालीस से छोटा हूँ यानी ये इकतालीस की बात की जा रही है और यहाँ से वो इकतालीस अपना कोड निकाल लेगा। चलिए अब हम जल्दी जल्दी आपको बता देता हूँ। अगला हमारा प्रश्न है छः, गोल आकृति को पहचानो। कक्षा एक में गोल आकृति बच्चे पहचानते, चूँकि यहाँ पर आकृतियाँ दी गई हैं, त्रिभुज क्या है, त्रिकोण क्या है, वृत्त क्या है और आयत क्या है या गोल क्या है, इस टाइप की वहाँ पर आकृतियाँ बताई गई। तो वहाँ पर आकृति की पहचान करने के लिए आइए देखते हैं इसका कोड क्या बनेगा। तो आपके सामने लर्निंग outcom आ गया और देखिए पांचवा दिया गया है, बच्चे विभिन्न आकृतियों को बनाते व जानते हैं। तो बनाने और जानने में इसका मतलब गोल आकृति वो जानते हैं, उनके कोर्स में आप दिया गया उसे आप देख सकते हैं। चलिए अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। तीन सौ आठ को अंकों में लिखिए। चूँकि आप देखिए यम टू है यानी ये क्लास दो का है लर्निंग outcome और पहला है। तो आइए देख लेते हैं कि ये क्या है, वास्तव में पहला वहाँ पे है भी या नहीं है। आपके सामने देखिए लर्निंग outcom की सूची कक्षा दो की मिल गई। देखिए कक्षा दो लिखा हुआ है कि बच्चे तीन अंकों की संख्या पढ़ व लिख लेते हैं। इसका मतलब पढ़ कर के लिख लेते हैं, तो इसका मतलब यहाँ पर तीन सौ आठ को वो अंकों में लिख लेंगे, इसलिए हमने यहाँ पर इसका कोड रखा है एम टू जीरो वन। तो आप समझ गए होंगे। इसी प्रकार से किसी भी सब्जेक्ट का बनाना, अगर इंग्लिश का बनाना है तो ई लिखेंगे, अगर आपको ई वी एस यानी सामाजिक विज्ञान का बनाना है तो ई लिखेंगे, और अगर हिंदी का लिखना है तो आपको एच लिखेंगे और outcom को देखते हुए कोडिंग उसकी कर लेंगे। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न। तीन सौ सत्तानवे में नौ का स्थानीय मान बताइए। तो नौ का स्थानीय मान तो नब्बे होगा, डी वाला आप देख सकते हैं। देखिए उसका दूसरा लर्निंग outcom है गणित में कक्षा दो का, संख्याओं का स्थानीय मान बताते हैं तथा संख्याओं को घटते व बढ़ते हुए क्रम के अनुसार व्यवस्थित भी कर लेते हैं। इसका मतलब इसका कोड हो जाएगा एम टू जीरो टू, यानी गणित के कक्षा दो का लर्निंग outcom है और दूसरा ही लर्निंग outcom है जो कि सेलेक्टिव है, मतलब ये आना ही चाहिए। चलिए बढ़ते हैं आगे। देखिए अगला दिया है नवा प्रश्न, चौवालीस सात ग्यारह नौ को बढ़ते हुए क्रम में लिखिए। इसके पहले मैं भी देख चुका था कक्षा दो का दूसरा लर्निंग outcom था कि संख्याओं को घटते और बढ़ते क्रम में वो लिख लेते हैं। तो इस प्रकार से इसमें भी वो व्यवस्थित कर लेंगे, तो आपका इसका कोड यही बनेगा और इस प्रकार के प्रश्न आपको रखने ही पड़ेंगे। चलिए दूसरा प्रश्न है दसवां, इक्यासी को नौ से भाग करना है। ये कक्षा दो का छठा लर्निंग outcom है कि बच्चे छोटी छोटी भाग भी कर लेते हैं, उसमें आपका दिया गया है, उससे आप इसे देख सकते हैं। चलिए मैं आपको दिखाने का प्रयास कर रहा हूँ। देखिए आपके पास आ गई है हमारी ये लर्निंग outcom की। तो उसमें देखिए छठा पॉइंट में है बच्चे एक अंक की संख्या से दूसरे एक अंक की संख्या से भाग करते हैं। हमने दो कर दिया है तो दो की भी वो कर सकते हैं, इसलिए हमने यहाँ पर यह प्रश्न दिया है और इसका कोड बन जाएगा एम टू जीरो सिक्स। तो इस प्रकार से आप प्रश्नों को बना लेंगे। चलिए अब मैं फटाफट पढ़ देता हूँ थोड़ा जल्दी से। अगला हमारा प्रश्न है कि निम्न संख्याओं को पढ़ो। तो अब देखिए ग्यारह आ गया, ये हमारे लिखित के प्रश्न होंगे। अब चूंकि बच्चा छोटा है, उसको गिनतियों का ज्ञान है या नहीं, उसको आप पढ़वा करके देख सकते हैं। ये हमारा कक्षा एक का लर्निंग outcom है कि बच्चे संख्याओं को देख करके पहचानते हैं और पढ़ लेते हैं। इसलिए यहाँ पर निन्यानवे है, बत्तीस है, उनतालीस है, सड़सठ है, अठहत्तर है, सत्तावन है, तिरासी है और नवासी को आप पहचानवा सकते हैं। चूँकि कोरोना काल है इसलिए मैंने प्रश्न बहुत कठिन नहीं रखे हैं। आप भी अपने स्कूल के ऐसे ही प्रश्न रख सकते हैं, या आपके बच्चे होशियार हैं तो आप इससे कठिन प्रश्न रख सकते हैं। अगला है निम्नलिखित प्रश्नों को हल कीजिए, यानी दोनों, एक आपको जोड़ना और एक घटाना देना है। जोड़ना और ये जो घटाने की प्रक्रिया है एक अंक की, ये आप लोगों को बताई भी गई है और इससे आप देख लेंगे। तो ये इसका पांचवा लर्निंग outcom है, किसका, क्लास दो का। तो आप उसको देख सकते हैं, वो आपका ध्यानाकर्षण में देखने से आपको ये मिल भी जाएगा। चलिए बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर, और अगला आपको प्रश्न रख देना है, छोटा सा ही प्रश्न रखिएगा, तेरहवां, सात का पहाड़ा लिखो। चूंकि कक्षा दो में जो चौथा लर्निंग outcom है उसमें बताया गया है बच्चे दो से लेकर के एक से लेकर के नौ तक के पहाड़े जानते हैं, इसलिए आपको एक पहाड़ा उन बच्चों से अपनी उनकी जो प्रश्न पत्र होगा उस पर लिखवा लेना है। जैसे सेट टू का पेपर हुआ तो बिल्कुल आपको उसी की तर्ज पे पेपर बना लेना है। अगला देखिए प्रश्न है हमारा कि संख्याओं को देखकर सही मतलब का निशान, सही निशान का कोष्ठक में लगाइए। यानी तीन आपके पास प्रश्न रहेंगे, उन तीनों प्रश्नों में छोटा कौन है और बड़ा कौन है उसको देख करके लगवाना है। ये भी आपका कक्षा एक में बच्चे छोटी और बड़ी संख्या की पहचान कर सकते हैं, इसलिए यहाँ पर ये प्रश्न आपका रखा गया होगा। आप लोग सोच रहे होंगे कक्षा प्रश्न क्यों रख रहे हैं, क्योंकि कोरोना काल है, सारे चीज़ें बच्चे भूल चुके हैं, अगर गिनतियाँ ही नहीं आएंगी, उनको पहचान नहीं पाएंगे, छोटा बड़ा नहीं जान पाएंगे तो आगे काम चलने वाला नहीं, इसलिए हमने यहाँ पर इस प्रकार के प्रश्नों को रखा है। चलिए अगला प्रश्न है निम्नलिखित प्रश्नों को हल करो। तो आपको भाग देनी है दो से अठारह को, आठ से चौंसठ को और पाँच से पैंतालीस को। ये छठा आपका जो है लर्निंग outcom है कक्षा दो का गणित का, इसलिए हमने ये वाले प्रश्न रखा है। साथियों उम्मीद है कि ये आपको प्रश्न पसंद आए होंगे। आप इसी तरीके से प्रश्न बना सकते हैं या हूबहू अपने यहाँ यही आकलन प्रपत्र दे सकते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम। मैं आपको प्रत्येक सब्जेक्ट का कक्षा तीन से लेकर के आठ तक के सारे पेपर मिलेंगे। जय हिंद, वंदे मातरम। एक रिक्वेस्ट और है दोस्तों, अगर हमारा वीडियो पसंद आया हो तो कृपया इसे लाइक करें, कमेंट अवश्य करें, शेयर भी करें और सब्सक्राइब भी करें। और अगर इसमें कोई आप सुझाव देना चाहते हैं वो आप ज़रूर लिखें। और अगर आप इससे कोई बेटर पेपर बना सकते हैं तो हमें भी आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पे शेयर कर सकते हैं। हमारा व्हाट्सएप नंबर आपके साथ में लिखा जा रहा है।